हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल PS Study Center में। और आज की इस वीडियो में हम देखेंगे BPSC 131 का Solved Assignment. ये सॉल्व असाइनमेंट्स BAG के फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट्स का है। सेशन है जुलाई 2020 और जनवरी 2021। तो जिन स्टूडेंट्स ने भी जुलाई 2020 या जनवरी 2021 के सेशन में एडमिशन लेंगे उनके लिए ये सॉल्व असाइनमेंट्स होगा। सॉल्व असाइनमेंट्स ये इंग्लिश मीडियम में है, हमारे पास हिंदी मीडियम में भी अवेलेबल है। तो चाहे आप हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स हो या इंग्लिश मीडियम के, पीडीएफ को परचेज़ करने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको कॉन्टैक्ट नंबर हमारा व्हाट्सअप का मिल जाएगा और स्क्रीन पे भी आप हमारा व्हाट्सअप कॉन्टैक्ट नंबर देख पा रहे होंगे। यहाँ से व्हाट्सअप पे कॉन्टैक्ट करके इसकी पीडीएफ को परचेज़ कर पाएंगे। हमारे चैनल पे मोस्टली जो स्टूडेंट्स हैं master in political science MPS के हैं और ऐसे में ये BPSC 131 का सॉल्व असाइनमेंट्स हम इसलिए अपलोड कर रहे हैं क्योंकि हमारा चैनल जो है बेसिकली पॉलिटिकल साइंस के लिए है। तो ये भी एक पॉलिटिकल साइंस का सब्जेक्ट है, बीए का Introduction to Political Theory. तो काफ़ी स्टूडेंट्स की इस वीडियो के लिए रिक्वेस्ट थी, तो हम आपके लिए ये सॉल्व असाइनमेंट्स इसलिए प्रोवाइड करवा रहे हैं। सबसे पहले क्वेश्चन पेपर आपकी स्क्रीन पे, जो कि इग्नू के ऑफिशियल वेबसाइट से लिया गया है। तीन सेक्शन में यहाँ आपको क्वेश्चन दिए गए हैं। फर्स्ट सेक्शन में टू क्वेश्चन, सेकंड में थ्री और थर्ड क्वेश्चन में फाइव क्वेश्चन दिए गए हैं, जो कि शॉर्ट नोट्स के हैं, सिक्स सिक्स मार्क्स के। Then second में टेन मार्क्स का और फर्स्ट जो सेक्शन है आपका ये ट्वेंटी मार्क्स के क्वेश्चंस है। तो क्वेश्चंस को आप देख चुके हैं। कंप्लीट पीडीएफ आपके लिए यहाँ स्क्रॉल किया जाएगा ता, ताकि आप वीडियो की हेल्प से अपने असाइनमेंट्स को कंप्लीट कर पाएँ, यदि आप पीडीएफ परचेज नहीं करना चाहते तो। आपको बता दें हमारे पास इग्नू के काफ़ी कोर्सेज के सॉल्व असाइनमेंट्स अवेलेबल हैं, तो आप किसी भी कोर्स के स्टूडेंट्स हो व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर सकते हैं हमें सॉल्व पीडीएफ के लिए। और यदि आपके पास टाइम नहीं है, आप चाहते हैं कि आपको हैंड रिटन असाइनमेंट्स कहीं से मिल जाए, तो आप वो भी ऑर्डर करके हमसे बनवा सकते हैं। कंप्लीट हैंड रिटन असाइनमेंट्स आपको स्पीड पोस्ट के द्वारा आपके एड्रेस पे सेंड कर दिया जाएगा अगर आप उसके लिए ऑर्डर करते हैं तो। तो इसी तरीके की और वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और ये वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो इसे भी लाइक करना मत भूलिएगा। आने वाले वीडियोस में हम आपके लिए कुछ और पॉलिटिकल साइंस के सॉल्व असाइनमेंट्स अपलोड करेंगे। एमए के तो मोस्टली हम करते ही हैं, साथ ही साथ कुछ और कोर्सेज के भी जो भी पॉलिटिकल साइंस से रिलेटेड है वो अपलोड किए जाएंगे। चाहे हम बात करें एमपीए की, मास्टर इन पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, या फिर बीए के कुछ कोर्सेज हैं जो कि पॉलिटिकल साइंस से रिलेटेड है, तो उनका हमारे चैनल पे वीडियो अपलोड किया जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर आपके सामने है जो आपसे इक्वालिटी के बारे में पूछता है, तो ये चीज़ आपको इसमें बताना है। हिंदी मीडियम में भी इसका सॉल्यूशन आपको मिल जाएगा अगर आप व्हाट्सएप पे कांटेक्ट करते हैं तो। साथ ही जल्द ही हम हिंदी मीडियम में भी इसका पीडीएफ अपलोड कर देंगे ताकि हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स को भी हेल्प मिल पाए।
असाइनमेंट्स लिखते समय आपका एक कॉमन क्वेश्चन रहता है कि क्या हम क्वेश्चंस को लिखे या नहीं लिखे, क्योंकि हम क्वेश्चन पेपर को साथ में अटैच कर रहे हैं। तो देखिए, यहाँ कंपलसरी फोर्स नहीं किया जा रहा है इग्नू की तरफ से आपको, बट मेरा सजेशन ये रहेगा कि आप अगर क्वेश्चन पेपर के अलावा क्वेश्चंस लिखते भी हैं आंसर शीट्स के साथ तो वो बेटर होगा। इन केस मान लीजिए आप हार्ड कॉपी सबमिट करते हैं और ऐसे में क्वेश्चन पेपर का पेज जो है कहीं मिसप्लेस हो जाता है, फट जाता है, तो क्वेश्चन जो आप लिखेंगे उसके अकॉर्डिंग ही टीचर्स आपके आंसर्स को चेक करेंगे और उनको चेक करने में आसानी होगी। हालांकि आप क्वेश्चन नंबर तो डालते ही हैं, लेकिन अगर क्वेश्चन लिख देंगे तो ये और भी बेटर होगा। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thanks for watching.